जय हिंद एवरीवन, सभी को जय हिंद। उम्मीद करता हूँ प्यारे दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। फाइनली बात करते हैं दोस्तों AOC नई भर्ती 2024 के बारे में। यहाँ पे जो वैकेंसीज निकल के आई है दोस्तों, जो कि फायरमैन, हर एक पोस्ट के बारे में अलग अलग तरीके से इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ ताकि आप सभी कंफ्यूज ना हो, ठीक है। वीडियो को लाइक कर देना जो पोस्ट आपको पसंद आए। बाकी जैसे ट्रेड्समैन मेट की है उसकी अलग से वीडियो डालूंगा, उसका वर्क क्या रहता है, सैलरी क्या रहेगी, पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। यहाँ पे बात करें दोस्तों फायरमैन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा फायरमैन का जो नोटिफिकेशन है आउट हो चुका है। इस बार बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। क्या वो बदलाव किया गया है वो भी मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले क्या होगा फायरमैन पोस्ट में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप फायरमैन पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। आप सभी को सैलरी से लेके ज्वाइनिंग तक की सारी की सारी अपडेट देता रहूँगा, ठीक है। क्या काम, क्या काम होता है दोस्तों फायरमैन का, ऑनलाइन अप्लाई डेट क्या रहने वाली है, हाइट क्या रहेगी, वजन क्या रहेगा, रनिंग कितना होगा, ओके, क्या क्या स्टेप से आपको गुजरना पड़ेगा, सबसे पहले क्या होने वाला है, ओके, पूरी की पूरी जानकारी देने वाला हूँ। चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पे सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट की पल पल की अपडेट आती रहती है। तो चलते हैं आज की लेटेस्ट अपडेट की ओर। इसमें हम सिर्फ फायरमैन के बारे में ही बात करेंगे, दूसरी पोस्ट के बारे में जानकारी नहीं देने वाले। सबसे पहले यहाँ पे फायरमैन पोस्ट में अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, ठीक है। फायरमैन पोस्ट के यहाँ पे वैकेंसी देख सकते हो, अच्छी खासी पोस्ट निकल के आई दोस्तों, ठीक है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है अप्लाई कर सकता है, ठीक है। आप हरियाणा, पंजाब, यूपी, बिहार किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप सभी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो वैकेंसीज़ की जो डिटेल है मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। यूआर की दो है, एक सौ, एक सौ दो है, ई डब्ल्यू एस की चौबीस है, ओ बी सी की सिक्सटी सिक्स है और एस सी की सेवेंटी थ्री है और एस टी की यहाँ पे अठारह वैकेंसीज हैं, ठीक है। और ई एस एम की यहाँ पे चौबीस वैकेंसीज है और ई डब्ल्यू एस की नौ वैकेंसीज आउट की है। टोटल यहाँ पे दो सौ सैंतालीस वैकेंसीज आउट की गई है। लेवल टू की ये जॉब रहने वाली दोस्तों। ओल्ड नोटिफिकेशन मैंने डाउनलोड कर लिया है, उसके ऊपर मैं बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए ओल्ड जो नोटिफिकेशन है उसका जो यहाँ पे देखिए जीरो दो था, ठीक है। नोटिस नंबर देख सकते हो, जनवरी में ये आउट की गई थी। अभी मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे वैकेंसीज़ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, वैकेंसीज़ यहाँ पे देखिए आप, सबसे पहले तो आपको एज के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। साथ के साथ में ट्रेडमैन मेट का भी हो जाएगा। ट्रेड्समैन मेट में भी यहाँ पे अठारह से लेकर पच्चीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। यूआर की एज बता रहा हूँ मैं, ठीक है। एस सी एस टी वाले अपने पाँच साल और ऐड कर लेना, यानी कि S C S C S T वाले स्टूडेंट यहाँ पे तीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं, ओ बी सी यहाँ पे अट्ठाईस साल तक अप्लाई कर सकता है। क्लियर, ओके।
यहाँ पे देखिए फायरमैन के लिए 18 से लेकर 25 साल तक के स्टूडेंट है वो सब भी अप्लाई कर सकते हैं, बट एस सी एस टी को 5 साल की छूट मिलने वाली है एज फॉर रोल के अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने मांगा है मैट्रिकुलेशन मांगा दोस्तों, यानी कि 10वीं पास स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि फायरमैन का कोई भी डिप्लोमा कर रखा है तो ठीक है, नहीं कर रखा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। केवल 10वीं पास स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। क्या टेंथ पास स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डाउट क्लियर हो गया, सभी स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि आप सभी एलिजिबल हैं, ठीक है। आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप सभी अप्लाई कर सकते हो, हरियाणा, पंजाब, यूपी, बिहार, किसी भी स्टेट से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इस वेबसाइट पे जाके आप इसका फॉर्म में सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। और ऑनलाइन देखिए एज रजिस्ट्रेशन इन्होंने साफ साफ बताया है, यहाँ पे देख सकते हो एस सी एस टी को 5 साल का, ओ बी सी को 3 साल का, पी डब्ल्यू डी को 10 साल का छूट मिलने वाला है, ठीक है। P W D O B C को यहाँ पे 13 साल का और P W D S C S T यहाँ पे 15 साल का, ठीक है। एक्स सर्विसमैन हो तो 3 साल का, जॉब से रिटायर्ड के बाद 3 साल का आपको छूट मिलने वाला है, ठीक है। डिफेंस पर्सन है तो आपको यहाँ पे यहाँ पे देखिए 3 वर्ष का यहाँ पे छूट है जो कि मिलेगा दोस्तों, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन एम्प्लॉय है तो आप 40 साल तक अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, तभी मैं बोलता हूँ एक बार आप सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर चले जाइए, उसके बाद आप के बल्ले बल्ले हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, और मैं इसका फिजिकल मेजरमेंट के बारे में बताता हूँ, ठीक है। फिजिकल मेजरमेंट के बारे में बता देता हूँ, बिल्कुल रियल है, कोई फेक नहीं है। और आपका जो एडमिट कार्ड आएगा वो ऑनलाइन तरीके से आएगा, ठीक है। ऑनलाइन तरीके से आपके मेल आईडी पे आएगा दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले आप सभी का क्या होगा, सबसे पहले आप सभी का फिजिकल मेजरमेंट होगा। मैंने आपको बताया ना, हाइट होगी, रेस होगी, ठीक है, क्या क्या होगा। फर्स्ट स्टेज में आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा रनिंग। यहाँ पे मैं आपको फिजिकल के बारे में बता देता हूँ, फायरमैन के बारे में, ठीक है। फायरमैन का यहाँ पे फिजिकल मेजरमेंट के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए फायरमैन पोस्ट दी गई है। फायरमैन का जो क्वाल-, क्वालिफाई करना है आपको, सबसे पहले यहाँ पे आपकी जो हाइट मांगी गई है, हाइट जो कि आपके विदाउट शूज, यानी कि बिना आपको जूते निकाल लिए जाएंगे, ठीक है। जूते जराब सब कुछ निकालने के बाद आपकी जो हाइट है 165 सेंटीमीटर आपकी हाइट मांगी गई है। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग, आप एस टी से बिलोंग करते तो यहाँ पे 2.5 सेंटीमीटर की आपको छूट मिलने वाली है, ठीक है। अगर आप एस टी कैटेगरी है किसी भी स्टेट से, ठीक है। यहाँ पे जो chest मांगी गई है दोस्तों, यहाँ पे देखिए chest यहाँ पे नॉर्मल आपकी यहाँ पे इक्यासी पॉइंट फाइव फाइव सेंटीमीटर होनी चाहिए और पाँच सेंटीमीटर का फुलाव मांगा गया दोस्तों इन्होंने, ठीक है। तो 85 होने चाहिए फुलाने के बाद, ठीक है। चेस्ट आपको फुलानी आती है और वज़न आप में यहाँ पे 50 केजी का वज़न होना चाहिए दोस्तों, ये चीज़ ध्यान देना। अगर आपका 50 केजी वज़न नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं आपको बता देता हूँ सबसे इम्पोर्टेंट, यहाँ पे 1600 मीटर रनिंग होने वाली है, चीज़ ध्यान देना। रनिंग में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट फेल होते हैं, तो मैं अब अभी से आपको बोलूँगा आपका जो फिजिकल होगा वो फरवरी माह में कंडक्ट करा लिया जाएगा। फरवरी माह में आपका जो फिजिकल है वो कंडक्ट करा लिया जाएगा। यहाँ पे 1600 मीटर रनिंग होने वाली है। आपको जो यहाँ पे टाइम मिलेगा वो कितना दिया जाएगा, सबसे पहले यहाँ पे जो टाइम दिया गया है दोस्तों, कितना टाइम दिया गया है वो देख सकते हैं। छः मिनट का यहाँ पे आपको टाइम मिलने वाला है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे देखिए कैंडिडेट, कैंडिडेट्स अदर्स ESM और फीमेल कैंडिडेट को भी यहाँ पे छः मिनट का आपको समय मिलने वाला है, ठीक है। और जो नॉर्मल कैंडिडेट है यहाँ पे पाँच पैंतालीस का आपको टाइम है जो मिलने वाला है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान देना, ठीक है। और फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पे आठ मिनट छब्बीस सेकेंड का टाइम मिलने वाला है। फीमेल कैंडिडेट भी फायरमैन में अप्लाई कर सकती है, ये चीज़ ध्यान दीजिए, ठीक है। लड़कियाँ भी फायरमैन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकती है। उसके बाद यहाँ पे एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट अगर आप चालीस साल से अबोव हैं तो आपको यहाँ पे सात मिनट ग्यारह सेकंड का टाइम मिलेगा। अगर आप चालीस से लेकर पैंतालीस साल के बीच में आपकी एज है, सात मिनट फोर्टी एट आपको सेकंड है वो मिलने वाला है। अगर आप पैंतालीस साल से भी अबोव है तो आपको नौ मिनट बाईस सेकंड का आपको समय है वो मिलने वाला है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे या तो किसी कैंडिडेट को पीठ पे बिठा के भागना पड़ेगा, ठीक है, जिसको क्रेनिंग बोलते हैं दोस्तों, कैरिंग, कैरिंग करना बोलते हैं जिसको, ठीक है। वो आपको यहाँ पे तिरसठ के जी का वेट होना चाहिए, वो आप कितना भी हो सकता है भाई। पीछे वाला जो कैंडिडेट है वो आपसे, मैं तो बोलता हूँ जो रेत का कट्टा है वो बेस्ट रहता है क्योंकि उसमें नाप के होता है, ठीक है। कहीं कहीं सेंटरों पे वो खुद उठाना पड़ता है, ये चीज़ ध्यान देना। वो तिरसठ के जी तो नहीं होता, कम से कम पैंसठ के जी से लेके सत्तर के जी के समथिंग होता है। वो बोलने वाली बात होती है कि तिरसठ के जी का होता है, ठीक है। लेकिन वो कहीं कहीं पे आपको खुद भी उठाना पड़ता है, कहीं कहीं पे फौजी भी उठवा के दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पे तिरसठ पॉइंट फाइव के जी आपका जो कि है कट्टा रहने वाला है, ठीक है। आपको तिरासी मीटर आपको दौड़ना है, एक सौ तिरासी मीटर आपको दौड़ना है, जो कि छियानवे सेकंड का आपको टाइम मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों, 2.7 मीटर का जो कि आपको एक गड्ढा है वो आपको कूदना है, ये चीज़ ध्यान देना दोस्तों। 2.7 का जो कि आपको गड्ढा है वो कूदना है दोस्तों, ठीक है, जिसको लॉन्ग जंप लगाना है 2.7 मीटर का, यहाँ से ऐसे छलांग लगानी है, उसकी मैं नेक्स्ट वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे जो आपको चांस है वो सिर्फ वन चांस दिया जाएगा, ठीक है, कोई एक्स्ट्रा चांस नहीं मिलेगा। अगर सेंटर पे डिपेंड करता है, सेंटर अच्छा हुआ तो आपको तीन चांस भी दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे तीन मीटर का यहाँ पे रस्सा चढ़ना है दोस्तों, ठीक है, हाथ से पाँव से आप रस्सा चढ़ना है जो कि तीन मीटर, लेकिन वो तीन मीटर का नहीं होता, कम से कम दस फीट का होता है, ये चीज़ ध्यान दीजिए। और ये आपको अपने हाथ और पैर से दोनों से आपको जो कि क्लियर है वो करना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद आपका सेकंड जो स्टेप होगा आपका फिजिकल रिटन टेस्ट से होगा, ठीक है, जिसमें जनरल इंटेलिजेंट रीजनिंग आएगी जो कि पचास क्वेश्चन पचास नंबर के, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड आएगा पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर का, जनरल इंग्लिश आएगी पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के, जनरल अवेयरनेस आएगी पचास क्वेश्चन पचास नंबर के, डेढ़ सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर होगा और डेढ़ सौ ही नंबर का आपको जो कि पेपर वो मिलने वाला है, ठीक है, जो कि यहाँ पे दो घंटे का आपको समय मिलने वाला है। और O M R base exam होगा दोस्तों, ऑफलाइन तरीके से एग्जाम होने वाला है, ऑल इंडिया में सेम टाइम सेम डेट को ही पेपर वो होने वाला है। अगर आपको इसकी एग्जाम नोट्स पीडीएफ या बुक चाहिए तो आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज करके ले सकते हैं, ठीक है। तो ये स्टेप से आपको गुजरना पड़ेगा, सेकंड स्टेज आपका जो कि आपका पेपर रहने वाला है, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो मिलेगी आपको किसके ऊपर मिलने वाली है, इसके, इसके अंदर स्किल टेस्ट नहीं होगा, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ओके। उम्मीद करता हूँ कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकता है। वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के संग। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव you दोस्तों।